डिज्नी हॉटस्टार की फिल्म Atrangi re की कहानी बिहार से शुरू होती है, जहां रिंकू नाम की लड़की की शादी उसकी नानी के आदेश पर जबरन पकड़कर लाए गए तमिल भाषी लड़के विशु से जबरदस्ती करा दी जाती है। ये शादी बिहार की pakdauaa शादी होती है। विशु रिंकू को बताता है कि जिस लड़की से वो प्यार करता है, दो दिन बाद उससे उसकी सगाई होने वाली है और रिंकू कहती है कि ये तो अच्छा है क्योंकि वो खुद सज्जाद से प्यार करती है। रिंकू सज्जाद के प्यार में 21 बार घर से भाग चुकी है और हर बार पकड़ी जाती है। हालांकि ये अलग बात है कि वो हर बार अकेली ही भागी है। इस पूरे action, emotion और ड्रामे का सारा चक्कर Sara Ali Khan के चारों ओर चलता है, क्योंकि ये फिल्म Sara Ali Khan की ही फिल्म है। फिल्म का सबसे मजबूत पक्ष भी इसके कलाकारों का दमदार अभिनय है, खासकर Sara Ali Khan और Dhanush का अभिनय। ये दोनों कलाकार अपनी अदाकारी से दिल जीत लेते हैं। Akshay Kumar और Dhanush जैसे स्टार अभिनेताओं के सामने Sara Ali Khan ने बेहद सधा हुआ अभिनय किया है। उसे देखकर लगता ही नहीं कि ये नवोदित कलाकार हैं। सारा के रिंकू के किरदार ने साबित कर दिया है कि वो सैफ अली खान और अमृता सिंह की बेटी होने की जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार हैं। Dhanush की तो पहचान ही एक शानदार अभिनेता के रूप में है। Dhanush का काम अपने नाम के अनुरूप ही बेहद बढ़िया है। Akshay Kumar के लिए कोई खास गुंजाइश थी ही नहीं, फिर भी उनका काम अच्छा रहा। सीमा विश्वास का रोल छोटा है, लेकिन सीमा प्रभाव छोड़ने में कामयाब रही हैं। सच बात तो यह है कि फिल्म Atrangi re की असली जान Dhanush और Sara Ali Khan की बेहतरीन अदाकारी और आनंद एल राय का उम्दा निर्देशन है। फिल्म Atrangi re में कुछ कमियां खटकती हैं। कई कमियों के बावजूद फिल्म मनोरंजन करती है और कुछ समस्याओं पर प्रकाश भी डालती है। फिल्म बहुत बढ़िया ना सही, लेकिन खराब भी नहीं है। एक बार तो ज़रूर देखी जा सकती है। मेरी ओर से फिल्म को 4 स्टार हैं। आप कितने स्टार देते हैं कमेंट में ज़रूर बताएं और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें।